सब्सक्राइब करने में अगर आप उर्दू या हिंदी में सब्सक्राइब करेंगे तो मैंने सोचा कि क्योंकि हमारे वियूर्ज हैं वो मुस्ली पकस्तान इंडिया बंगला देश नेपाल इदर से हैं तो मैं जो है वो उर्दू और हिंदी में वीडियो बनाऊंगा सही है और अच्छा जो हमारा हम चल रहे थे है CSM को लेगे तो मैंने नोट किया कि कुछ लोगों को अभी बेसिक्स ही नहीं पता सेफ्टी की ठीक है क्योंकि कुछ टर्मिनोलोजी में आगे यूज करने जाओंगा CSM के जो मेन लेक्चर्स है उसमें साइट सेफ्टी मैनोर में कॉंट्रेक्टर सेफ्टी अडिनिस्ट्रेटिव रिक्वार्मेंट्स में ठीक है कि यह यह डाकुमेंटेशन होंगी तो उससे पहले मैंने सचा कि एक वीडियो बना दीजाए जो के basics को define करें like JSA हो गया risk assessment हो गया hazard risk कुछ लोगों को unfortunately hazard और risk की basic definition और basic difference ही नहीं पता ठीक है तो यह हम देखना चाहेंगे इस वीडियो में तो चलते हैं इस वीडियो का objective है हमारा कि मैंने आपको hazard और रिस्क के दरम्यान difference बताना है ठीक है मैंने आपको बताना है JSA क्या है purpose क्या है JSA का contents क्या क्या होंगे JSA में honor कौन है JSA का honor means who is responsible person of the activity how to develop a JSA आप develop कैसे करेंगे JSA एक effective JSA आप कैसे develop कर सकते हैं ठीक है तो यह हमारे training के objectives है moving further अच्छा जी सबसे पहले तो अपना concept clear करें कि hazard और risk के दरम्यान difference गया ठीक है hazard anything which has potential to cause harm to people, environment, assets or property ठीक है जी as we are working as a HSC तो सिर्फ हम people को नहीं देखते हैं हम people के साथ environment को भी देखते हैं हम assets को भी देखते हैं ठीक है ठीक है तुके these environment is also important to like we have to control the hazards related to environment or we have to control the hazards which are dangerous for our property which are risky for them so इसलिए हम देखेंगे इन तीनों चीजों को इन तीनों चीजों people, environment, assets, property इन पे अगर कोई चीज गलत effect करेगी तो risk होगा इनकी safety पे तो हम उसको hazard कहेंगे ठीक है कि यार यह चीज इसको damage कर सकती है इसलिए यह hazard है ठीक है जो जिसमें potential है कि वो people, environment, assets, property को damage कर सके वो hazard है ठीक है अब risk क्या है? risk is associated with that hazard which can cause harm to people and it is a likelihood that a person can be harmed or suffers right, कि क्या probability है, क्या likelihood है, कितने chances है, कि risk क्या है, कि कितने chances है कि अगर एक human या environment या assets, property उस hazard से exposed होगी तो कितने chances है कि वो damage हो जाएगी, उसको नुक्सान पहुंच जाएगा ठीक है, तो यह हमारे पास risk है, like for example, मैं यहाँ पर आपको दूँगा कि हमारे पास एक flammable liquid का drum पड़ा है, ठीक है side पे और उसके बाद साथ welder welding कर रहा है, अब hazard क्या है? hazard welding, welder is doing welding very near to the flammable liquid container, ठीक है, यह hazard है लेकिन risk क्या है? risk आग लगने का risk है, अब उसको हम calculate करते हैं कि कितनी probability है और कितनी severity से आग लग सकती है एक और example देता हूँ, worker काम कर रहा है, इसके folding पे, height पे, ठीक है और अब risk क्या है, hazard क्या है, कि यहाँ से नीचे गिर सकता है, ठीक है उपर से नीचे गिरेगा, यह hazard है, यह अगर को guard rail remove है, ठीक है वो guard rail improper platform is a hazard, ठीक है, यह hazard है कोई tool उसके पहुं में पढ़ावाई है, वो उसको उसके पहुं से टकराके नीचे गिर सकता है यह hazard है, ठीक है, उसका कोई plant missing है, उसका folding का यह hazard है अच्छा आप रिस्क पर बात करते है, रिस्क है कि वो अगर उपर से नीचे गिरता है, ठीक है यह रिस्क है, वो उपर से नीचे गिर जाएगा, अब वो गिरता है तो कितना swear damage होगा, कितना swear उसको नुक्सान पहुंचेगा है, यह risk है समझ आ रही है आपको मेरी बात, I hope कि मैं आपको easiest word में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और आप इसको catch कर रहे हैं, ठीक है तो सबसे पहले अपना basic concept clear करें hazard और risk के बारे में, still अगर आपको कोई confusion है तो आप मुछ से दुबारा पूछ सकते है comment box में, ठीक हो गया आगे चलते हैं, यह देखें जी, अभी हमने define किया hazard, hazard is anything which can cause harm to people, environment, assets or property, अब इसमें देखते हैं, यह activity हो रही है, इसमें कौन कौन सा hazard involved है इसमें देखें जी, इस number one को और कह रहा है, आरक light, यह देखें welder welding कर रहा है, आरक light है, ठीक है, यह है, यह है, यह है आरक light, यह hazard है, fall from height ये देखें, proper platform पे का में का रहा है, fall from height का hazard है, oil spillage, यह oil spillage होई ही हुई है, slip trip fall, हो सकता है, hazard है और क्या पता यह आईल जो हो यह फ्लेमेबल हो इसको आग लग सके इसी तरह व्टिंग लियर फ्लेमेबल मटेरियल नमर फॉर यह देखें वेल्डर है यह व्लिंग कर रहा है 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 चलीनिंग क्लॉड्स डिद हाई प्रेशर एयर मॉस्ट फॉमन है जो कि आपको साइड्स पर मिलेगा, high pressure air, compressed air से लोग अपने FRC's, अपने यह working, clothing, साफ कर रहे होते हैं ठीक है, यह hazard है carrying heavy load, यह देखें ergonomic hazard है, यह heavy load carry कर रहे है, अब देखें, यह hazard है ठीक है, अब इसमें risk क्या है risk हम देखेंगे, क्यार है, यह heavy load carry तो कर रहे है, यह hazard है, लेकिं मतलब कोई pain या कोई effect होगा ठीक है कितने chances हैं और कितना swear risk को effect करेगा वो hazard यह risk है ठीक है risk का formula है risk is equal to probability into swearity ठीक है carrying heavy load यह जिसना आपको बताया improper electrical cable joint यह देखें improper cable joint है ठीक है improper platform to work at height as we discussed earlier यह दुबारा hazard है ठीक है तो जी यह एक just example दीती है आपको कि यह hazards है ठीक है आपने hazard को कैसे identify करना है hazard और risk के तरवियान आपको difference hope समझ आ गई होगी आगे चलते हैं job safety analysis पे job safety analysis क्या है JSA एक document है जो लोग अरामको की sites पे काम करते हैं उनको पता है कि यह कितना important document है और client इसको require करता है कि हर permit जब भी work permit receiver permit issue करवाने जाता है तो work permit issuer उससे JSA डिवान करता है ठीक है तो यह document है जो हर वक site पे भी मुझूद रहता है JSA is a formalized process that is used to identify specific hazards related to specific tasks that take place in the workplace ठीक है एक formalized process है यह क्यों किया जाता है यह specific hazard with respect to specific task task और activity का आगे मैं जो है न वो differentiate करने जाओंगा क्योंकि यह दो important चीजें task और activity activity होती है broader term है like आज कौन से activity करनी है जी आज hot work activity है हमारे पास ठीक है आज हमने hot work activity अब उस activity को जब breakdown करेंगे smaller steps में like hot work activity में क्या क्या task आएंगे cutting गाएगी welding गाएगी grinding गाएगी और जो जो hot work होंगे वो आएंगे यह क्या हमने किया task में इसको breakdown कर लिया ठीक है this is done by breaking down a job into separate task and looking for potential hazard at each step of the task अब जो risk assessment या अरामको की language में इसको HIP बोलते है hazard identification plan उसमें activities को define किया जाता है activities के accordingly hazards को identify करके risk rating करके control में यह suggest किया जाते हैं जबके JSA, JSA में क्या किया जाता है उस activity को further broke down किया जाता है into smaller task और फिर उन smaller task के against दुबारा से आप कहले risk assessment की जाती है कमझ रहे हैं? दुबारा से उसको hazard को identify किया जाता है और फिर उसके accordingly control measures suggest की जाते है देखें जी मैंने लिखागा difference between JSA और risk assessment risk assessment is a generic tool which is made for the whole process in which hazards and control measures are addressed widely सही है? It is usually made and approved by project stop management and attached to a method statement ठीक है? जी mostly HSE managers बनाते हैं project managers involved होते हैं, site engineers involved होते हैं उन्हें पता होता है कि कौन सी activity है उसके against क्या hazard है और क्या हमने control measures suggest करते हैं और यह usually project start में ही activities define कर दी जाती है और method statement के साथ लगाके आरामकों में submit करवा दी जाती है ठीक है? जबके JSA जो होता है वो daily basis पर भी अक्सर बनाए जाते हैं कोई भी ऐसी नई non routine activity आ गी है ठीक है? और उसके against उसको हम steps में breakdown करेंगे छोटे छोटे चोटे टास्क में और उस task के against हर टास्क का अलादा JSA बनेगा like hot work एक activity है उसके task है cutting, welding, grinding अब cutting का अलादा JSA, welding का अलादा JSA, grinding का अलादा JSA समझे रहे हैं? JSA में कहा लिखाए जी JS is a tool which is used for the specific task it identifies control measures for observed hazards which must be implemented before the start of the task ठीक हो कहा है? It is usually made by task supervisors or foremen with support from the HSE team ठीक है? यह task supervisor यह foremen बनाते हैं और with respect to HSE team उसको support करती है ठीक है? लेकिन कुछ companies में HSE की responsibility लेकिन as per अराम को, owner of the JSA is the responsible person of that task वो कौन होगा? वो construction का बंदा होगा? वो supervisor होगा construction का? वो site engineer होगा construction का? सही है? लेकिन बनाएंगे वो, वो help ले सकते हैं HSE team से purpose कहा है JSA का? The purpose of JSA is to put in place correct solutions to eliminate or minimize the risk of the hazards which will be eliminated while developing a hazard और एक बड़ी important point मैंने लिचे लिखा है implementation of JSA is more important than documentation this is the responsibility of safety उसने रिस इंशोर करना है कि जो जो चीज़े JSA में लिखी है वो implement हो रही है कि नहीं हो रही है? ठीक है? यह देखे जी steps है JSA बनाने के लिए सबसे पहले activity plan की जाती है कि हमने क्या activity करनी है उसके बाद activity को breakdown करके मैंने जैसे बताया है उसको कहते हैं हम task जब activity को break करते हैं उसको कहते है task enlist करते है tasks को ठीक है like activities hot work not उसको hot work को enlist किया task में क्या task है? cutting, welding, grinding, etc. उसमें अब identify किये hazards अब cutting के hazards identify किये उसके बाद cutting के control measures हमने suggest किये उसके बाद दूसरा task हमने लिया था welding, welding के hazard identify किये welding के control measures suggest किये leather JSA बना ये इस तरह के ये procedure है JSA बनानेगा अब जब आपकी site supervision team ये construction team को नहीं समझा रही हो controls की control measures किये suggest करने है त्यूंकिवोगे वो अपनी activity plan उन्होंने की होगी आती है दरपेश तो वो उसको कैसे करेंगे वो risk assessment से या HIP से consult करेंगे या हो HSC supervisor या HSC team से consult करेंगे ठीक है इसमें क्या होगा कि उनको देखें मैंने आपको होता है HIP या risk assessment already project के starting phase में ही submit करवा दी जाती है और वो बनी हुई होती है अब जब routine basis पे JSA develop की जाते हैं तो वो JSA में similar तकरीबन similar activities होती हैं बस सिर्फ उसको task में divide कर दिया जाता है अब उस task के लिए जब control measures लेना है तो आप अपनी risk assessment यो आड़ी बनी विया है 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 हाईजर identification plan जो रामकों में हम use करते हैं उदर से मदद ले सकते हैं और फिर communicate the JSA to your workers in the language which they understand ठीक है खाली JSA बना के रखनी लेना होता जो जो JSA में चीज़े लिखी हैं ये in the form of pre-task toolbox talk workers को पहुंचानी communicate करनी ज़रूरी है ठीक है क्योंकि at the end वो लोग stake पे हैं वो लोग on the ground काम कर रहे हैं समझ रहे हैं ये जिसरा हम ने ये दुबारा एक मैंने किया slide add कर ली क्या है task steps list down the task ये देखें तीन कॉलम होंगे एक कॉलम में सारे task हम लिख देंगे दूसरे कॉलम में हम hazards लिख देंगे तीसरे कॉलम में अल्राइट देखें जी example main activity है making a T joint in a metal pipe this is activity आपकी जो risk assessment यह है है उसमें यह लिखा होगा making a T joint in a metal pipe उसके against उन्होंने hazard लिख किया लेकिन जब JSA बनाएंगे तो आपने उस activity को उठाना है उसको breakdown करना है into smaller tasks और हर task के against JSA बनेगा समझ रहे हैं यह JSA बनेगा यह देखें जी main activity making a T joint in a metal pipe task involved के cutting of pipe welding joint of the pipe grinding of pipe ठीक है JSA मैंने बना के एक example दिया आपको steel pipe cutting ठीक है अब देखें cutting के जी उसमें making a T joint of a pipe activity थी है उसके against आपने JSA बना है steel pipe cutting hazards scattered particles flying spars electric shocks control में यह use of safety guard and glasses use of fire screen insulated wire or connections यह जी street pipe cutting अगला step के होगा पहले कट के रहें अगला step के है welding का welding of the pipe उसमें के hazard है fire, arc flash, radiant heat, welding fumes controls के होंगे keep combustibles away, provision of fire extinguisher, use arc rated FRC, use welding visor ensure ventilation इसी तरह grinding उसके बाद होगी use of improper disc, electrical shock, eye injury, hearing damage, use of basically control में आगे, use of proper disc that is grinding disc for grinding purpose, cutting disc for cutting purpose insulated wires connections, use double IF protection now who is the owner of JSA person in charge of the work activity is the owner of JSA, not safety officer or safety supervisor is responsible, the person in charge of that work activity, he could be a construction foreman, construction supervisor or site engineer, the owner of JSA must ensure that all tasks have been addressed by JSA and control measures for each step has been identified against each hazard use ki responsibility है अच्छा अब जो workers को communicate करेंगे कैसे communicate करना है pre-task activity में pre-task activity हमेशा construction के लोग देते हैं construction supervisor, foreman or site engineers वो उनको बताएंगे workers को के JSA में actually लिखा क्या है यही चीज मैंने English में यहां पे लिखी है और बड़े important question who will deliver pre-task activity mostly लोग सोचते है pre-task activity safety देता है safety officer अपनी activity देता है एक जर्नली safety से related उसको बताता है लेकिन pre-task activity है जो के with respect to that specific activity or task safety के बारे में जो बताएगा वो honor of the activity or task जो के foreman construction supervisor site engineer होगा so आज के lecture में हमने क्या सीखा हमने ये सीखा के hazard और risk के दर्मान difference क्या है JSA होता क्या है ठीक है honor of the JSA कौन है कौन बनाता है sorry और JSA कैसे बनाना है I hope आपको इस वीडियो में ये basic concepts का समझ आए होंगे इसी को लेके हम आगे चलेंगे और अपना CSM के lecture स्टार्ट करेंगे पहले मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों की basics जो है वो मैं strong कर लूँ ताकि आप लोगों को आगे CSM समझने में आसानी हो so guys thank you very much और हाँ ये चीज रह गई है कि आप control measures कहां से रह सकते हैं कहां से ले सकते है control measures so control measures guys आप ले सकते हैं approved risk assessment जो के अरड़ी बनी हुई है approved HIP अरड़ी बना हुई है approved JS जो previous बने हुई है उनको ठाके ले सकते हैं control और HSE team से consult करके आप control में ये सकते हैं so ये थी हमारी आज की training presentation or lecture so I hope you guys have understood what I have told you and don't forget to subscribe my channel to get early notifications for the upcoming lectures thank you very much